हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं Shreyans Kothari लेके आया हूं दोस्तों objective general English by SP Bakshi। शानदार एक किताब दोस्तों, Pronoun चैप्टर स्टार्ट हो चुका है। Pronoun चैप्टर में हम आगे बढ़ते जा रहे हैं। सीधा मैं लिए चलता हूं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे। Pronoun के अंदर दोस्तों हमने टाइप्स ऑफ Pronoun के बारे में समझा, कितने प्रकार के होते हैं, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थे, क्लियर सुन ले, वो नहीं थे इंपॉर्टेंट, सिर्फ समझना था हमें। अभी इंपॉर्टेंट दोस्तों ये रूल्स हैं, ये रूल्स एक एक करके आप समझते चले जाएं, क्या रूल क्या कहना चाह रहा है, बस उसको आप देखते चले जाएं। चलिए दोस्तों सीधा लिए चलता हूं आज आपको रूल्स ऑफ Pronoun पे। हमारा पहला rule, when the subject of the verb is the receiver of the action, the action is said to be reflected. Such verbs are used reflexively. मेरी बात को समझिएगा। When the subject of the verb, जब वर्ब का जो सब्जेक्ट है, is the receiver of the action, हमारा सब्जेक्ट ही रिसीवर ऑफ द एक्शन है, सब्जेक्ट खुद पे ये वर्ब ले रहा है। The action is said to be reflected, such verbs are used reflexively. ऐसे वर्ब्स रिफ्लेक्सिवली लेने चाहिए। क्या दोस्तों, जैसे एक्विट, एक्विट का मतलब क्या होता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए। एक्विट का मतलब होता है बाइज्जत बरी कर देना। Absent, avail, reconcile, amuse, resign, avenge, revenge, enjoy, exert, apply, ये बहुत सारे, और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है एंजॉय वाला वर्ड, बहुत सारी बार एग्जाम में आता है ये, और आपको ध्यान रखना है, बस सिंपल सी भाषा में अगर कहूं तो रिफ्लेक्सिव Pronoun का प्रयोग करना है। रिफ्लेक्सिव Pronoun का क्या कह रहा है दोस्तों, ये समझिएगा। You should avail yourself of every chance in life. Avail yourself अपने आप में समझाना पड़ेगा, रिफ्लेक्सिव आएगा ही आएगा, मतलब ये ऑब्जेक्ट, ये जो वर्ब है ना, ये सब्जेक्ट पर रिफ्लेक्ट कर रहा है, एक्शन सब्जेक्ट पर स्वयं कर रहा है, तो फिर क्या है, कोई दिक्कत नहीं है। They enjoyed picture last evening, ध्यान से देखेगा, यहां पे no reflexive pronoun is needed. क्यों नहीं है? क्योंकि यहां पे उन्होंने एंजॉय किया। क्या, ध्यान से देखना, दे एंजॉयड पिक्चर, तो हमारे पास एक ऑब्जेक्ट आया पिक्चर का, तो हमारा सब्जेक्ट दे है और ऑब्जेक्ट पिक्चर है। लेकिन दे एंजॉयड ड्यूरिंग, ध्यान से देखेगा, सेकंड और थर्ड में एक बहुत बड़ा डिफरेंस नजर आ रहा है आपको। यहां पे ऑब्जेक्ट गिवन है, यहां पे ऑब्जेक्ट मिसिंग है। जहां एंजॉय की बात, क्योंकि ये मैं बता रहा हूं आपको बहुत सारी बार एग्जाम में आया है, कान खोल के सुन लीजिए, कोई एग्जाम की बात कर लो, Banking में, SSC में, बहुत सारी बार यही क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये वाला, ये वाला आपको पता होना चाहिए। एंजॉयड पिक्चर में ऑब्जेक्ट है, यहां ऑब्जेक्ट नहीं है। जब ऑब्जेक्ट नहीं है मतलब उन्होंने खुद के लिए ही तो एंजॉय किया है। जो ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट है ना, वो रिफ्लेक्शन हो रहा है। दे थेमसेल्व्स लगाना पड़ेगा आपको एंजॉयड के बाद। क्यों लगाना पड़ेगा दोस्तों? क्योंकि यहां ऑब्जेक्ट नहीं है।
जहां एंजॉय के बाद ऑब्जेक्ट नहीं मिले आपको, वहां रिफ्लेक्सिव लगाना आवश्यक है। नियम बहुत क्लियर है आपके लिए। आगे देखिए दोस्तों, he resigned himself to his failure, उसने खुद ही रिजाइन कर दिया। The former DM acquitted very effectively. तो आप देखिए जरा, फॉर्मर डीएम, डीएम जो भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो गया हमारा, उसने एक्विट कर दिया। अब एक्विट का मतलब क्या होता है? मैंने आपको कहा था बाइज्जत बरी कर देना, बाइज्जत बरी कर देना एफिशिएंटली। तो दोस्तों खुद के लिए, तो यहां पे आप देखेंगे प्लेस हिमसेल्फ आना चाहिए। यहां पे लिखा मिलेगा आपको प्लेस हिमसेल्फ आफ्टर एक्विटेड। क्यों ऐसा? क्योंकि यहां सब्जेक्ट में कौन है? Former DM. फॉर्मर डीएम ने आगे किसी को एक्विट नहीं किया है, उन्होंने किसी और को एक्विट नहीं किया है, अपने आप को बाइज्जत बरी करवाया है। तो अपने आप के लिए आया है, एक्विट के बाद हिमसेल्फ आएगा। ठीक वैसा ही जैसा हमने यहां दे एंजॉयड देमसेल्व्स लगाया था। He was determined to avenge the death. अब देखिएगा यहां पे एवेंज द डेथ है ऑफ हिज वाइफ, तो जरूरत ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है तो फिर करेक्ट है ये सेंटेंस। तो यहां हमने देखा दोस्तों, जहां जरूरत पड़े वो जो वर्ब्स है ना वो बहुत महत्वपूर्ण थे। वो वर्ब्स इतने महत्वपूर्ण थे कि आपको कॉपी में लिख देने चाहिए और लिखकर आपको अच्छे से समझ लेना चाहिए। अगर ऑब्जेक्ट नहीं है रिफ्लेक्सिव लगाना जरूरी है, हर जगह नहीं, इन वर्ब्स पे जो इसके रूल नंबर वन में गिवन थे। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Rule number second, following verbs are not use reflexively. Never कर दो इसको, इनका रिफ्लेक्सिव कभी भी नहीं बनेगा। इसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट कीप है, बाकी तो ठीक है, स्टॉप हो गया, टर्न हो गया, क्वालिफाई, बेद हो गया, मूव हो गया, रेस्ट हो गया, हाइड हो गया। दोस्तों इन सारे में अगर आप नोटिस करें तो अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो अंडरस्टूड है यहां पे खुद की बात हो रही है। तो यहां पे यू शुड कीप योरसेल्फ, ध्यान से देखेंगे, you should keep yourself from bad boys. आपको यहां कहा है ड्रॉप योरसेल्फ। क्यों ड्रॉप योरसेल्फ? क्योंकि यहां पे जरूरत ही नहीं है, यहां अंडरस्टूड है, अपने आप की बात हो रही है, इसमें कभी भी आप योरसेल्फ नहीं लगाएंगे। You should keep from bad boys, अजीब सा लगेगा। यहां कीप फ्रॉम बैड बॉयज का मतलब है कीप अवे, दूर रखने से कह रहा है। He has disqualified for the post, he hid in the room. भाई खुद को ही छिपाएगा ना, और किसी की तो बात कर ही नहीं रहा है यहाँ पे। द थीफ हिड मनी, यहां पे मनी दे रखा है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अगर कोई ऑब्जेक्ट गिवन है तो बात अलग है, ऑब्जेक्ट नहीं है यहां रिफ्लेक्सिव नहीं आएगा, ध्यान रखेंगे। इन वर्ड्स को भी एक बार नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, रूल नंबर थ्री क्या कह रहा है? A reflexive pronoun cannot act as a subject or object of a verb unless it is preceded by pronoun or noun concerned.
बहुत इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, रिफ्लेक्सिव Pronoun कभी सब्जेक्ट तो बन ही नहीं सकता है। ध्यान से सुनिएगा, सब्जेक्ट तो बन ही नहीं सकता है। ये केवल दो जगह आता है, सब्जेक्ट के साथ में अगर आए तो एम्फेटिक, जैसा कि मैंने थ्योरी में बताया था आपको, सब्जेक्ट के साथ में आए, सब्जेक्ट के साथ में आए, सब्जेक्ट के साथ में, तीन बार बोला मैंने, सब्जेक्ट के साथ में आएगा तो एम्फेटिक है, और नहीं तो सब्जेक्ट का रिफ्लेक्शन बनेगा ऑब्जेक्ट में। कैसे वो समझा देता हूं। माई सेल्फ will, अरे भाई कई बार सेंटेंस की शुरुआत करते हैं माई सेल्फ रमेश, अब बताओ जरा सेंटेंस की शुरुआत कैसे हो सकती है इसकी? माई सेल्फ कभी नहीं हो सकता है, माई सेल्फ हटेगा, आई बनेगा। I will see to it that you get your share of the property, मैं इस बात का ध्यान रखूंगा। योरसेल्फ एंड ही कभी नहीं बनेगा। You and he reach there in time. I myself, sentence को और थोड़ा जूम करता हूं, देखिएगा शायद अभी क्लियरली समझ आ रहा होगा आपको। माई सेल्फ सेंटेंस की शुरुआत नहीं बन सकता, योरसेल्फ नहीं बन सकता, या तो मैंने कहा सब्जेक्ट के साथ में आए, आई my self like him, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, एम्फेटिक है, बस ये याद रखना। एम्फेटिक यानी एम्फेसिस देने के लिए सब्जेक्ट के साथ में। क्या ये बात समझ आ रही है? और नहीं तो Raj will do it for myself कैसे होगा? फॉर मी होगा ना भाई। या तो वो खुद के लिए करे या तो हिमसेल्फ आ जाए। अगर आपको रिफ्लेक्सिव लगाना ही है, मेरी बात को सुनिएगा, अगर आपको रिफ्लेक्सिव लगाना ही है तो राज के लिए हिमसेल्फ लगा दो यहां पे, और नहीं तो फिर मी लगा दो। माइसेल्फ तभी आ पाएगा जब सेंटेंस में आई आएगा। मेरी बात को समझिएगा, यहां माइसेल्फ तभी आएगा जब यहां आई आएगा, या तो हिमसेल्फ लगा दो और नहीं तो सीधा ऑब्जेक्टिव केस मी लगा दो, जो आपकी इच्छा है। क्या ये बात समझ आ गई? तो दोस्तों हमने देखा तीन रूल और तीनों ही बहुत महत्वपूर्ण थे और तीनों ही रिफ्लेक्सिव के थे। एक जिसमें हमने कहा कुछ वर्ड्स के साथ रिफ्लेक्सिव लगाना है, एक वो जिनके साथ रिफ्लेक्सिव कभी नहीं आएगा, और तीसरा वो कि रिफ्लेक्सिव आएगा कब, जब सब्जेक्ट का रिफ्लेक्शन पड़ रहा है ऑब्जेक्ट में तब, या फिर वो सब्जेक्ट के साथ में आ जाए तब। That's it. तो दोस्तों यहां हमने देखा किस तरीके से Pronoun को बहुत डिटेल में समझा रहे हैं। बस आप हमेशा लगातार हमारे साथ बने रहिए जिस चैनल पे जिसका नाम है Digital Tyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.